आपका 15 है ठीक है इससे पहले हमने शॉर्ट आंसर एक से लेकर 14 ते डिसकर कर लिए आज आपका कुश्चन नंबर 15 है ठीक है यह पूंच रहा है इनके बनाने की बिदियां किस तरह से इनको बनाया जा सकता है गुड तथा उपियोगों को लिखिए तो यह सभी चीजें आपसे पूछ रहा है कि अमायनो ऐसे आखिर होते क्या है बनाने की बिदिया किस तरह से इनको बनाया जा सकता है और गुडों इनके गुड क्या है और इनके उपियोग क्या है तो यह सभी चीजें पढ़नी है सभी को दिसकेस करेंगे ऐं माइनो ऐसे सबसे पहले कि अमाइनो ऐसे डाफ के होते कि होते क्या यह कार्वोक्सिलिक अमलों के वियुत्पन ही चिटके आर गुरॉप के हाइडोजन परमाड़ों के अनुरूप अमीनों समूहों द्वारा विस्थापित कर बनते हैं किस से बनते हैं जो आपका एलकिल समूह के हाइडोजन परमाड़ों के अनुरूप अमीनों समूहों द्वारा विस्थापन से बनते हैं यह क्या है क्या आपका यह आपका आमेनो अमीनों समूहाँ द्वारा बिस्थापipत हो जाएंगे इसका यह जो है मानलों क्या लखा हुगा कुछ इस तरह से एच और एच और एच ठीक है अब क्या भी इसकी रियक्शन एनेच टू यानिके अमीनो अमलों के द्वारा कर दोगे एक हाइडोजन आपका निकल जागा और इसकी जगह पर आपका एनेच टू जो है आके लग जागा ठीक है तो लग जागा ठीक है आपका अमीनो अचिटिक ऐसिट तो इस तरह से आपके क्या होते है कारुट वोग डेरिवेटेव होते है या व्यूत्पन माने जाते है नियूए अलफा वीटा गामा इत्यादि कई प्रकार के होते हैं, alpha amino acid होता है, आपका beta और gamma और आपका delta भी हो सकता है, ठीक है, तो alpha amino acid की अगर हम बात करें, तो alpha carbon मतलब कि आपका alpha carbon होगा, इसमें ठीक है, alpha carbon आपका वो carbon होता है, कि किसी carbon से अगर आपका functional group लगा हुआ है, माल लोगे कि आपका CWH, जो कि आपका है, क्या है functional group ठीक है कार्वोक्स ले कम इसके पडोस वाला कार्वन ठीक है इसके पास वाला कार्वन आपका क्या कहलागा अलफा कार्वन ठीक है उससे दूर वाला कार्वन क्या कहलागा आपका गामा ठीक है और दूर वाला कार्वन क्या कहलागा आपका डेल्टा ठीक है तो यह तो आपके Amino Acid है यह आपके Alfa हो सकते है, बीटा और गामा, ठीक है, Alfa, बीटा, और गामा Amino Acid यह कई परकार के हो सकते हैं, एल्फा अमैनो असे इसमें क्या है आपका कारवन इस कारवन से क्या Looks रगा हुए आपका CH2 यानिकि दूसरा कारवन इसको Kemal क्याज़ को अगर हम लिखें तो किस तरह इस िंखेंगे ? CH2 और इससे क्या लगा हुए आपका Sonhootecom और इसी कारवन से क्या लगा तो इसको किस तरह से लिखेंगे इस पर क्या भी ये क्या वह जागा आपका functional group क्या है आपका functional group ठीक है और आपका एक CH2 लगा इसी CH2 से आपका क्या लगा हुआ NH2 और CH2 यानि कि इसमें आपके क्या है functional group के बाद मैं आपके 2 carbon लगे गुए ठीक है तो इक हो जागा आपका alpha carbon पर हम बात कर सकते हैं यहाँ पर हम बात कर रहा है alpha बीटा गामा की चली आगे इसके पढ़ते हैं तो यह पर कह रहा है यह आपका अमिनो अमल उदासीन अमलिये तथा बेसिक हो सकते हैं ठीक है एस्डिक बेसिक और आपके निउट्रल तीनों हो सकते हैं ठीक है अमलिये हो सकता है आपका उदासीन हो सकता है आपका और कैसा हो सकता है अमीनु अमिय और किसी प्रकार कोई चार्ज नहीं होता है क्या हो जागा आपका नहीं तुर 1 मतलब कि आपका एलफायसीन किया एलफायसीन स्वी आफायसीन क्या एक यहां कि मैंसे तो लिखा है तो इसमें आपका लफा बीटा बीटा इसे कहते है ऐलनीन क्या कहते है आपके घ्लाइसीन और एलनीन क्या है आपके उदासीन अमीनोमल है नें क्या है उदासी नpping confirm नंहीं कि यह आपका च्छ कहा हुआ है ऐसके बाद में आपका सीज्टी इए आपका एक acidic group लगा हुआ है क्या लगा हुआ है acidic group लगा हुआ ठीक है तो इसी तरह से यह क्या हो जागा आपका aspartic acid नाम क्या इसका aspartic acid और यह acid कैसे है आपका अमली है माईनयूज इसे क्यों इस पर यह एके यह एक आपका ची डब़ हो ऺचिक एक है डूसरा आपका इस पर लगा है ठीक तो दूसरा ओगए आपका अमलियू इमींट मूली है अपका बेशिक को अमीनट मूल तरहें कि बेसिक अमीनो partie of एक है यह किस तरह होगा इसको कहते हैं, glutamic acid होता है, जो कि आपका किस तरह का कारी करता है, यह आपका basic की तरह कारी करता है, ठीक है, क्या होता है, basic amino acid बनाने की विधियां, amino तो कौन कौन सी विधियां, यह करके हम जानेगे, number 1 क्या है, straker synthesis या straker बिधि, ठीक है, straker synthesis या straker बिधि, तो इसमें किस तरह से जो amino acid को प्रेपर किया जाता है, तैयार किया जाता है, ठीक है, straker synthesis, इसमें क्या होगा, आपका है, एक aldeard ले लिया है, दूसरा के लिया है, hydrogen cyanide ले लिया है, ठीक है, जब aldeard और hydrogen cyanide ठीक है, यह क्या है, तैयाँ थृइफिरी और आपका CH, और इससे क्या लगा हूए, आपका, ओ, low, low, ठीक है, CH3, ठीक ए, और आपका, क्या है, CHO ठीक है, यानि कि C, W10, सिंगल फ्टिक त्यावका आपका moneस का एच पील किया आपका 2 समय से देगा उल्द हईशह घ्यां गजा चल जागा है प्रफ यह ग्यादी तो आपका गांट चला भीवर चेज अब कहाँ चला जागा में आपका यह चला जागा डिक यह वाना एच और बचा Você कर बचा Regent अपका दूसरे वाले कार्बन पे लगा हुआ है यह अपका क्या होगा यह आपका आपका आपके यह वाला बाकी क्या था आपका इससे लगा हुआ डूसरी तरफ लग गया एक आपका इस तरह से यह product बन जाएगा कब जब आप LDH डेलोगों और hydrogen cyanide से आपको यह मिल जागा ठीक है अब क्या होगा इसकी reaction ammonia के साथ कर दो किसके साथ में ammonia के साथ जब आप इसकी reaction करोगो नहीं थरी के साथ में तो आपका क्या बनेगा तो आपका कुछ इस तरह कैसे बन जागा ठीक है तो आपने क्या लिखना एन और एच और एच बच गया तो यह कर दिया आपका एच टू यहां से क्या हो जागा रिमूब हो जागा ठीक क्या हो जागा रिमूब यहां पर क्या लग जागा एच टू तो लग गया है आपका एने इस्टूont ऑ गया और से और समय आक सब्सक्राइब गार जया अब इसका किया घटन क्या पर रादिया हैडलू इसका रिंधाँ आप यह झाली निथि कल डिलमा लख करेंगे अगाट लिखा हुआ अब यह कुछ इस तरह से ब्रेख होगा सी अन से क्या होगा आपका एनेच थरी बहार निकल जागा मतलब हमें दो मॉलेकूल लेने जलके ठीक है तू एच टू लेना तभी आपका क्या होगा एक हमने एच चो एच कर दिया दूसरा हमने कर दिया है एच ओ लेना और एच एच ठीक है क्या कर दिया है थी एन था हमारा ठीक है दो मॉलेकूल ले लिए हमने जलके एक क्या कर दिया हमने ओ एच और इधर एच जूसरा कर दिया ओ और इसके दोनों हाइडोजन जो है नाइटोजन के साथ तो क्या हो जागा एन एच तरी क्या बनगे आपका ए ठीक है तो यहां से क्या हो जागा मानेस है निकल जागा ठीक है और बनन जागे आपके आपनीच थीन उपर्वाले करना है इसके साथ में यकशन कर्णा दो मानिकूल जल के तो इसलिए यहां से प्रॉप आमिनो प्रोप यह सेट ऐलफा नो wrap निक एसली आफ स्लिप protei इसलिए alpha amino propionic acid बन जागा second अगर हम बात करें तो second विधी है जिससे हम amino amino को बना सकते हैं वो कौन से यह आपकी हैलोजन अमलों पर सांदर NH3 की क्रिया से जब आप हैलोजन अमलों की क्रिया सांदर NH3 के साथ में कर दोगे गत्याइलोजनगर हैलोजन तो यह आपका क्या है है घलोजन है क्या है लोजन है हेडोजन अशिड भू जाए करी की साथ में आपका बही पर लग जाएगा ठीक है तो इसी कार्वन से क्या लगए आपका एनेच्टू आपके लगए आपका और COOH ठीक है बागी आपका एसट बन गया कौनसा अमाइन्व एसट ठीक है और हचील आपका बाहर निकल जागा ठीक है इस तरह से नेक्स्ट इसके प्रूपर्टीज की अगर हम बात करें अमीनो ऐसेड की तो इनके कुछ प्रूपर्टीज या कुछ गुड इस तरह से हैं करा क्रिस्टली यह कैसा होता है क्रिस्टली फॉर्म में पाया जाता है ठीक है तो यह क्रिस्टलीन सॉलिड होते हैं और इनका जो टेस्ट होता वो कैसा होता मीठा होता और आसानी से जल में घुल जाते हैं इनकी अंदर जो अमाइनो एसेड में आपका एनेच टू और आपका पाया जाता है इसके कार्ड यह कैसे होते हैं एंफो टेरिक अपय्वक क्युन कोड़ जल में गरते हैं जो और ड़ योघर होता है उसका आपका लग जाता य 텁ज तूर सी डवलो मापिस तो इसे कहते हैं जो जल में घोल कर क्या करते हैं फार्मेशन करते हैं अम्ली माद्यों अभेस थीक कहें यहां पर यह बन गया आपका जोइटराइन क्या बन गया है जोईटराइन बन गया ठीक है इसका जो हाइडोजन था और यह CWH group का hydrogen पहले निकला H plus form में और यह कहां गया NH2 पहले अभी आगे आपका nitrogen के पास में ठीक है जहां बन जागा आपका NH3 और nitrogen कितने bond बनाता है आपका प्रतिये कमीनों अमले के लिए एक ऐसी pH होती है एक ऐसा pH मान होता है जिन पर क्या होगा कोई जिससे इस पर कोई आवेस नहीं होता है ठीक है इस पर कोई आवेस जनरेट नहीं होता ना तो इस पर प्लस का चार्ज होगा ना ही क्या होगा इस पर माइनस का आवेस जो है जनरे किसी हिए इलेक्टोड की और गति नहीं करते हैं तो आपके एनोड की गति करेंगें और नहीं आपके कैफोड की ऊपना को ख contribute है तो इस हिए है प्याहिग मान को खहते हैं isoelectric नहीं करेंगे इस ही पॉइंट को क्या रहत है इस प्रोपर्टीज की कि जो आपके अमीनों अम्ले उन कुछ अमली गुण है उनके बारे में हमने जानना है तो इसमें आपका जो एसीड है आमायनो अमल है यह आपका और निकल जागा और इसका यहांपर लग जागा अब बचा क्या OH और H यानि की H2O आपका जो है बन जागा क्या बन जागा साथ ही H2O बन जागा और sodium लबड बन जागा ठीक है और दूसरा क्या जब इसकी reaction आप एथिल अलकोहल से करा दें किसके साथ अधिल अलकोहल के साथ में कराते हैं तब भी क्या हो जागा यह एथिल अमाइनो एसिट बन जागा और यहां से जल जो है आपका बाहर निकल जागा ठीक है यह जुड़ जागा इधर से इसका है और इसका OH ठीक है इस तरह से जल निकल जागा और आपका COOC2H5 बन जागा ठी एक यह थैंअ होता है कि इसके चारी गुड़ की बेशिक प्रोपैटी क्या होती है यह आपका क्या है आपका अमाइनो एसे जो की रिएक्शन करेंगा साथ सेल के साथ q कि लवड का फार्मेशन कर लेता है कि इसका फार्मेशन करता है लवड का फार्मेशन मालोई यह क्या है आपका HCL माइनस ओ एकके तरह क्या करेगा इस पर क्या says मेंश क्या बनालेगा यह लबड काही से सब्सक्राइब आपका नाइरोजन ये और ये दोनों आपके नाइटरोजन जो है बाहर निकल जाए मिलाजा जाए प्लस आपका क्या होगा हिस्ट अपका एंच छो पिस आपका यहां से आपका हाइड्रोगे ऑ एक हाइड्रोजन आपका यहांसे थीक धूब और यहां विद्म पास बागी आपका चला गया और ह2 और एक एक और एक ऑपस यह तो यह गूर्प आपका निकल गया किसके साथ में ऑक्सिजन के साथ में इसके ठीक है अब बच किया गया आपका यह लग गया आपका हाइट रह चाहाut ho lug leana haidrosy cd 하 Québec तो इस तरुषे हम Lum अमिननो को बना सकते हैं उनके गुड़ बें देखे ते और उनको बनाने की विद्रिया भी हमने जाने ती और हमीनो एसिट होते क्या है वो विने पड़ा था अमीद करते हैं समझमें आया और from अगले वीडियो में बनिदे यह माहा सार थैंक्स वा वाचिंग एंड शेयर दा वीडियो